ये है देश का सबसे सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर। एक बार बैटरी चार्ज पर 300 किलोमीटर की भरेगी रफ्तार। जी हाँ दोस्तों, बता दें नया इलेक्ट्रिक स्कूटर आ चुका है। एक बार फुल चार्ज कीजिएगा 300 किलोमीटर की दमदार रेंज देता है। आइए जानते हैं कौन सी कंपनी का है, सरकार कितना सब्सिडी दे रही है और कब तक इसका जो है ऑफर रहेगा, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। आइए पहले गाड़ी का एक फर्स्ट लुक दिखाते हैं, फिर गाड़ी के बारे में बात करेंगे। ये रहा आपका गाड़ी ब्लैक एंड व्हाइट कलर का, देख सकते हैं। ये देश का सबसे सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर है। 300 किलोमीटर की यहाँ पे जो है माइलेज देता है। ये एलएमएल कंपनी का स्कूटर है, LML Star electric scooter इसका पूरा नाम है। गाड़ी काफ़ी अच्छे लुक में बनाया गया है, शानदार लुक के साथ आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। आइए इस गाड़ी के बारे में बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। तो बात किया जाए दोस्तों तो एलएमएल स्कूटर मार्केट में कभी अपनी जो है अमिट छाप को छोड़ने वाली एलएमएल ने अपना एक electric scooter LML star electric scooter को लॉन्च करने जा रही है, जिसकी एक झलक जो है पिछले ऑटो एक्सपो में देखने को मिली थी। वहीं इससे जो है देश का सबसे सस्ता स्कूटर माना जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, बता दें एलएमएल जो है देश का सबसे सस्ता सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर यहाँ पे लॉन्च कर रहा है। वहीं हम लोग बात करते हैं दोस्तों आगे तो ऑटो एक्सपो में जो है दिखाए मॉडल में लोगों को बहुत पसंद आया। लोग इस मॉडल को जो है मार्केट में आने की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। सबसे अहम बात यह है कि यह एक बार जो है बैटरी चार्ज होने के बाद करीब 300 किलोमीटर की रेंज देता है। वहीं नहीं, इसको बार बार चार्ज करने का झंझट भी खत्म हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, इसे बार बार चार्ज करने नहीं पड़ेगा, एक बार चार्ज कीजिएगा 300 किलोमीटर तक यहाँ पे चलते रहिएगा। आगे बात करते हैं तो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर सेगमेंट में जो है एंट्री भारतीय मार्केट में लगातार बढ़ रही है, जिसमें से कुछ नए ब्रांड तो कुछ पुराने ब्रांड भी हैं जो अपने पुराने सेगमेंट को इलेक्ट्रिक वर्जन के मार्केट में लॉन्च कर रही है। इसी बीच एलएमएल जो है अपने एक electric scooter LML star electric scooter को मार्केट में लॉन्च करने का फैसला ले लिया है। तो जी हाँ दोस्तों, बता दें एलएमएल का आपने स्कूटर पहले देखा होगा पेट्रोल वाला, लेकिन अब जो है LML star electric scooter launch कर रही है। आगे हम लोग बात कर लेते हैं इस गाड़ी के बारे में तो 300 किलोमीटर की रेंज। जी हाँ दोस्तों, बता दें इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को जो है कई वेरिएंट में देखा जाएगा, इसलिए इसके जो है रेंज को लेकर के अनुमान लगाया जा रहा है कि 300 किलोमीटर की रेंज होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बता दें ये गाड़ी जो है 300 किलोमीटर की रेंज देगा। हालांकि अलग अलग वेरिएंट में लॉन्च होगा, जहाँ पे 200 किलोमीटर की गाड़ी भी आपको मिलेगा, 100 किलोमीटर का भी मिलेगा। वहीं नहीं, कंपनी के अनुसार जो है इलेक्ट्रिक स्कूटर में जो है कंपनी 4 किलोवाट की बैटरी क्षमता वाला अलग अलग रेंज जो है पेश करेगी। इसमें जो है कंपनी बता दें इंटीग्रेटेड डीआरएल और ब्रेक लाइट के साथ जो है इंडिकेटर के अलावा एम एम्बिएंट लाइट भी दे सकती है। इसमें आपको बता दें हेलमेट रखने के लिए जो है सीट के नीचे काफ़ी बड़ा जगह दिया जाएगा और पर्यावरण स्टोरेज स्पेस को ध्यान में रखते हुए इसमें मोटर और बैटरी को जो है कॉम्बिनेशन के साथ रिमूवेबल बैटरी से भी लेस किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, बता दें इस बैटरी को आप निकाल करके दूसरे बैटरी को भी लगा सकते हैं और बैटरी घर पर भी चार्ज कर सकते हैं। ये सिस्टम भी इस कंपनी में जो है गाड़ी में लगा रही है। आगे बात करते हैं तो दिसंबर में देगी दस्तक। जी हाँ दोस्तों, बता दें मीडिया रिपोर्ट की माने तो कंपनी इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को दिसंबर 2023 में लॉन्च कर सकती है। सबसे अच्छी बात यह है कि यह इलेक्ट्रिक स्कूटर पूरी तरह से मेड इन इंडिया में बनाया गया है। वहीं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को आप कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट में जा करके इसे आसानी से बुक कर पाएंगे। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप बुक करना चाहते हैं तो आसानी से बुक करेंगे। अभी बुकिंग विंडो नहीं खुली है, लेकिन अगले महीने तक विंडो यहाँ पे खुल जाएगी, उसके बाद इसे आसानी से बुक कर सकते हैं। दिसंबर में फाइनली इसे मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। तो चलिए तब तब तक देखते हैं कब तक ये लॉन्च होता है। दिसंबर तक लॉन्च होने से पहले आपको एक बार और इन्फॉर्मेशन दे देंगे ताकि आप लोग फटाफट इस गाड़ी को बुक कर लीजिएगा। चलिए आज की वीडियो समाप्त करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।